Hello everyone, welcome back to Aryan's mom. और आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि शकरकंदी की रेसिपी जो आप बच्चों को दे सकते हैं, बड़ों को दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है और ठंड का मौसम आ गया है। ये मैंने माइक्रोवेव में रोस्ट किया है, तो अगर आपको रेसिपी चाहिए तो कैसे रोस्ट की हूँ मैं, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और चलिए देखते हैं कैसे बनाती हूँ मैं इसको। तो ये बिल्कुल सॉफ्ट अच्छे से पक गया है। इसको मैं अच्छे से तोड़ के और इस कटोरी में डाल दूँगी, इसको मैश कर दूँगी। चम्मच से या हाथ से कर लें, आपको जैसे करना है। इसमें ऐड करूँगी मैं दूध, उबला हुआ दूध है ये नॉर्मल, और इसको मैं इसके साथ अच्छे से मैश कर दूँगी और बिल्कुल एकदम प्यूरी की तरह कर देंगे आप। और देखिए ये हो गया है रेडी। दूध अपने हिसाब से जितना ऐड करना है कर लेंगे। इसमें रेशे होते हैं जो छोटे बच्चों को देना सही नहीं है, तो मैं इसको छान लूँगी। तो क्योंकि मेरा बेटा तो खैर बाईस महीने का है, वो तो खा लेता है, लेकिन मैं जैसे रेसिपी शेयर कर रही हूँ तो ये आप सात महीने आठ महीने के बेबी को भी दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है। ठंड में तो इसको डेली देना चाहिए बच्चों को, बहुत फ़ायदा करता है। और ये गुड़ वाला बनाई हूँ मैं, तो ये ज़्यादा हेल्दी हो गया है। और इसको थोड़ा ना चलते हैं गार्निश करते हैं थोड़ा सा हम, तो किशमिश के साथ कर देते हैं। ये बीच में मैंने एक मखाना रख दिया है, तो बच्चे साथ साथ में खा लेते हैं, किशमिश भी खा लेंगे और अच्छा भी लगेगा देखने में और वो खुशी से भी खाएंगे। और ये बहुत ही हेल्दी होता है। ठंड के दिन में तो आप डेली दीजिए दूध के साथ मिला के बच्चों को, दही के साथ भी इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है। बट ये रात को मैं दे रही हूँ तो इसमें दही मैं ऐड नहीं की हूँ। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ये बहुत ही टेस्टी भी होता है। और मैं इसको कैसे पकाई हूँ माइक्रोवेव में, उसका लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप चेक कर सकते हैं। अगर चाहें तो कुकर में उबाल के कर लीजिए, आपकी मर्ज़ी। Thank you so much देखने के लिए।